गिनोने मनसूबों को कोचलना ज्यादा ज़रूरी है, क्या आज हो यह चाहता है कि आतंकवाद के आगे घुटने टेक दिये जाएं, आतंकवाद इस देश को खेरू खेरू बिखेर दे, देश का विकास थम जाए, देश का अमन अमान पूरी तरह से बिगड जाए, यही आतं तिन्कबादी चाहता है जिन्हों ने ये खिनोना अपराध किया था उसे घसीट के लाना चाहिए और एक ऐसी सजा देनी चाहिए ऐसा सजा याफता करना चाहिए कि पीडी दर पीडी it acts as a deterrent for generations पीडीया याद करें ऐसी खिनोनी सजा देनी चाहिए जिन्हों ने इस चीज़ क कि responsibility ली जो मानते हैं कि उन्होंने ये किया किन्दी सो 59 में कंढार में उनकी बेड़ियां किसने खुली था अने किसने रहा किया था यह मैं पूछना चाहता हूं वो किसकी responsibility है हमारी लड़ाई उनके साथ है क्यों फोजी मरें क्यों जबान मरें क्यों बाप के कंदे के उपर दुनिया का सबसे बड़ा बोज बेटे का जनाजा सत्रां सो इंसिडन्ट क्यों बढ़ें पर्मनेंट सिलूशन क्यों ना हो इनके साथ हम सब की जنگ है और मेरी भी है लेकिन किसी गुरू के सिक्ष की जंग किसी दो साल के बच्चे पांच साल के बच्चे मजलूम महला बुजर्ग के साथ नहीं हो सकती क्या किसी गर्बवती महला के पेट में पलता हुआ बच्चा किसी का दुश्मन हो सकता है आप इन आतंक वादियों से लड़ाई लड़िये